आज मैं आपको अल्फाबेट का कैप्टल एंड स्मॉल वाई का ग्राफ बना के बताऊंगी यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स नाइन फंदों में वाई का यह ग्राफ बनेगा और 11 स्लाई में बनेगा तो चलिए यहाँ पर ग्राफ बनाते हैं यह देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने 13 फंदे लिये हैं और यहाँ पर मैंने 2 स्लाई बना लिया है अब यहाँ पर ग्राफ स्टार्ट होगा तो देखिए 2, 3, 4, 5 फंदा यहाँ पर ब्लैक से बुनना है फिर यहाँ पर 3 फंदा ओरेंज से बुनना है फिर यहाँ पर 5 फंदा ब्लैक होगा उसके बाद देखिए फ्रेंट्स 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 स्लाई बिल्कुल से बुनना है औरेंज पर औरेंज और ब्लैक पर ब्लैक यह देखिए फ्रेंट्स यहाँ तक मैंने कम्प्लीट कर लिया है अब आगे देखिए यहाँ पर 4 फंदा ब्लैक से बुनना है और यहाँ पर 5 फंदा औरेंज होगा 4 एंड 5 फिर इधर 4 फंदा ब्लैक फिर आगे से देखिए आगे से यहाँ पर 3 फंदा ब्लैक होगा फिर 3 फंदा औरेंज 1 फंदा ब्लैक फिर यहाँ पर 3 फंदा औरेंज और 3 फंदा ब्लैक अब यहाँ पर देखिए यहाँ पर 2 फंदा ब्लैक होगा 3 फंदा औरेंज होगा फिर यहाँ पर 3 फंदा ब्लैक होगा और 3 फंदा औरेंज होगा और यह 2 फंदा ब्लैक से बुनना है और आगे से बिलकुल सेम बुनना है ब्लैक पर ब्लैक और और औरेंज पर अब देखे फ्रेंट्स यहां पर capital Y ready हो गया है अब पीछे से सारे फंदे black से बुलने नहीं उसके बाद small y के अग्राब बनेगा अब देखे फ्रेंट्स यहां पर small y small y 9 फंद में बनेगा और 14 फंद में बनेगा तो चलिए यहां पर start करते हैं यहां पर 2,3,4,5 फंद ब्लेक से फिर यहां पर 4 फंद ओरंज फिर 5 यहां पर 4 फंद ब्लेक फिर अब पीछे से देखे यहां पर 3 फंद ब्लेक 1 फंद यहां पर ओरंज यहां पर 3 फंद ब्लेक 2 फंद ओरंज फिर यहां पर 4 फंद ब्लेक से बुनना है अब बागे से देखे यहां पर 3 फंद ब्लेक 2 फंद ओरंज और देखे यहां पर 1 2 3 4 5 फंद ब्लेक और 1 फंद ओरंज से फिर यहां पर 2 फंद ब्लेक फिर यहां पर 2 फंद ब्लेक 1 फंद ओरंज फिर यहां पर 2 3 4 5 यहां पर 6 फंद ब्लेक होगा और 2 फंद ओरंज होगा और 2 फंद ब्लेक फिर अब यहां पर देखे यहां पर 2 फंद ब्लेक 2 फंद ओरंज फिर यहां पर 2 3 4 5 फंद ब्लेक 5 फंदा ब्लैक, 1 फंदा ओरेंज, और यहां पर, 3 फंदा ब्लैक, फिर अब यहां पर देखिए, 2, 3, 4, 5 फंदा, यहां पर ब्लैक होगा, फिर, 3 फंदा ओरेंज होगा, 1 फंदा ब्लैक, फिर, 2 फंदा ओरेंज, और यह, 2 फंदा ब्लैक, फिर, यहां पर देखिए, यहां पर, 3 फंदा ब्लैक, फिर, 1, 2, 3, 4, 5, 6 फंदा ओरेंज होगा, फिर, यहां पर, 4 फंदा ब्लैक, अब यहां पर देखिए, 3 फंदा ब्लैक, 3 फंदा ओरेंज, फिर, 1 फंदा ब्लैक, अब आगे से देखिए, आगे से यहां पर, 3 फंदा ओरेंज, फिर, 3 फंदा ब्लैक, अब आगे से देखिए, आगे से यहां पर, 3 फंदा ब्लैक, टू फंदा ओरेंज, 3 फंदा ब्लैक, तू फंदा ओरेंज, एड यहां पर, 3 फंदा ब्लैक, उसके बाद, देखिए, फ्रेंट्स, यहां पर, 1, 2, 3 बिनकुल सेम बुनना है, ओरेंज और ब्लैक पर ब्लैक, अब देखे फ्रेंस यहां पर यहां तक मैंने भूल लिया है अब यहां पर देखिए यहां पर थ्री फंदा ब्लेक होगा और टू फंदा ओरेंज और यहां पर थ्री फंदा ब्लेक और यहां पर थ्री फंदा ओरेंज और फिर यहां पर टू फंदा ब्लेक पीछे से दिखे फ्रेंस यहां पर लास्ट असलाई है पीछे से तो यहां पर यहाँ पर 3 फंदा ब्लैक से बुनना है और फिर यहाँ पर 1 फंदा ओरंज और यहाँ पर 2, 3, 4, 5 फंदा ब्लैक होगा 1 फंदा ओरंज और यह 3 फंदा ब्लैक से बुनना है और आगी से सारे फंदे ब्लैक से बुनने है यह देखिए फ्रेंट्स यहां पर क्याप्टिल लेने स्मॉल वाई का ग्राफ रेडी हो गया है और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज लाइक करें सब्सक्राइब करें बाइब फ्रेंट्स